Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं हूं प्रियंका मैम एंड मैं आपको पढ़ाती हूं क्लास 11th एंड 12th का business studies. हम सभी हैं magnet brains के प्लेटफॉर्म पर एंड आज मैं आपको chapter number 8 business finance, sources of business finance का न्यू सब टॉपिक कराने वाली हूं, that is issue of shares. So students, welcome everyone to Magnet Brains. Magnet Brains इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है high quality education absolutely free of cost. You don't have to pay anything for watching any class of Magnet Brains. Students, हम आपको तैयारी करवाते हैं किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की इस चैनल पर, that is magnet brains का इंग्लिश मीडियम का चैनल, जहां पर हम cbse बोर्ड की प्रिपरेशन करवाते हैं। We have a separate channel for Hindi medium students जिसका नाम है magnet brains हिंदी मीडियम, जहां हम क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की प्रिपरेशन करवाते हैं for Delhi board, UP board, MP board, Bihar board and Rajasthan board. So अगर आप किसी भी स्टूडेंट को जानते हैं जो इस फ्री एजुकेशन का और वो भी हाई क्वालिटी में उसको बेनिफिट हो सकता है, ज़रूर बताना उसे magnet brains के बारे में। And Magnet Brains Hindi medium channel हो और चाहे इंग्लिश मीडियम चैनल हो, जितने भी वीडियोस, जितनी भी क्लासेस आप यहाँ पर देखते हो सभी अवेलेबल है absolutely free of cost. Apart from that students, हम आपको प्रोवाइड करते हैं fully organised complete courses along with daily practice problems and हम आपको E-Notes एंड ई बुक्स भी प्रोवाइड करते हैं जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन issue of shares का। So students, issue of shares start करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि शेयर्स क्या होता है। कई बार ऐसा होता है आप मिस आउट कर जाते हो या फिर अकाउंट्स आप उतने फेमिलियर नहीं हो अभी, क्योंकि वो वॉल्यूम टू में आता है ना, accounting for share capital. So इसलिए मैं आपको ये वाला जो टॉपिक है इसकी थोड़ी सी इंसाइट्स दे देती हूँ before starting the main topic, है ना। issue of shares जो sources of finance से रिलेटेड टॉपिक है उसको स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा आ, इस टॉपिक का जिस्ट कवर कर लेते हैं। आपने वर्ड सुना शेयर्स, क्या सुना स्टूडेंट्स? शेयर्स। अब इस टॉपिक में जो आज का लेसन है हमारा, उसमें मेन एजेंडा क्या है ये देखना कि शेयर्स से कैसे फंड रेजिंग हो सकती है। सो, हमारा जो आज का सब टॉपिक है इसका एजेंडा है शेयर्स से फंड रेजिंग कैसे हो सकती है। बट मैं आपको थोड़ा बेसिक से पढ़ाती हूँ हमेशा, तो मैं आपको सबसे पहले बताऊंगी कि शेयर्स क्या होता है, what is share, है ना। सो स्टूडेंट्स, क्या हुआ था कि सिक्सटीन सेंचुरी में एक स्टोरी है छोटी सी जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ। सिक्सटीन सेंचुरी में एक कंपनी थी जिसका नाम था the Dutch East India Company. अब the Dutch East India Company के मालिक जो ओनर थे ये चार आइटम्स में डील करते थे, सिल्क, porcelain, spices and gold. And ये जो बिजनेस था ना स्टूडेंट्स, ये बिजनेस होता था शिप्स के थ्रू, शिप्स के थ्रू ये बिजनेस होता था, ठीक है। अब आपको पता है कि शिप्स का जो बिजनेस होता है वो कितने, कितना रिस्की होता है, आपका सामान ख़राब हो सकता है, शिप डूब सकती है, चट्टान से टकरा सकती है। तो शिप का जो बिजनेस था it was very risky, the transportation of items was very risky. तो ये जो ओनर थे इनको बहुत ज़्यादा लॉस हुआ। क्या हुआ स्टूडेंट्स, इनको बहुत ज़्यादा लॉस, और जब भी ट्रांसपोर्टेशन होता था ये बहुत हैवी लॉसेस फेस करते थे जो इनको खुद ही बियर करना पड़ता था, क्योंकि इन्हों इनकी कोई कंपनी भी नहीं थी, इनका कोई वो भी नहीं था, इनकी कंपनी तो थी बट इनको ये सब नहीं पता था शेयर्स, क्योंकि ये सिक्सटीन सेंचुरी की बात है, बहुत पुरानी ज़माने की बात है। सो ये अकेले ही फंड्स अरेंज करते थे, अकेले ही कैपिटल अरेंज करते थे, तो इनके सिर पे ना बहुत ज़्यादा भार आ चुका था। किस चीज़ का भार? कर्जे का भार। इनके सिर पे बहुत ज़्यादा कर्जे का भार था, बहुत लॉसेस में ये चल रहे थे। अब ऐसे बैठे बैठे क्या करूं क्या करूं, आ, सोचते लगे कि क्या करूं, पर उनको कोई आइडियाज़ ही नहीं आ रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि एक काम करता हूँ कि जो कंपनी के, जो मेरी कंपनी है the Dutch East India Company, इस कंपनी के आसपास कुछ दूर पर छोटे-छोटे से घर बने हुए हैं, छोटे-छोटे बड़े-बड़े कुछ सोसाइटी टाइप की बनी है और सिटीजन्स वहाँ रहते हैं, ठीक है। तो इन लोगों से बात करता हूँ कि अगर ये कुछ पैसे दे पाएँ तो, और इनको क्या करूँगा, इनको ना मैं अपनी कंपनी का हिस्सा दे दूंगा। जैसे मान लो अगर इसने दस हज़ार रुपये दिए, मैं आपको अभी के पैसे के हिसाब से बता रही हूँ ताकि आपको समझ आए, तो मैं उसको पॉइंट टू परसेंट कंपनी का हिस्सा दे दूंगा, ठीक है। इससे क्या होगा, उसको भी पता चलेगा कि वो इस कंपनी का फ्रैक्शनल ओनर है और इसके साथ जो भी मैं कमाऊंगा उसका कुछ हिस्सा पॉइंट टू परसेंट के हिसाब से उसको दिया जाएगा। इसी से इंट्रोडक्शन हुआ शेयर का, यानी उसने अपनी ओनरशिप शेयर करी और सामने वाले ने पैसे दिए, और जो भी वो अर्न करेगा, वो जो डिविडेंड है जिसको हम आज बोलते हैं, उस समय बोलते थे profit on the fractional ownership, ठीक है, तो फिर वो उसको ट्रांसफ़र कर देगा जो सिटीजन है जिसने पैसे दिए थे। अब उस ज़माने में स्टूडेंट्स अर्निंग सोर्स बहुत कम थे, तो प्राइवेट सिटीजन्स भी फटाफट मान गए कि ये तो बैठे-बैठे कमाई का ज़रिया है। अब यहाँ पर बहुत सारे फंड्स आ गए इस कंपनी में। अब ये बिजनेस जो है इसके जो लॉसेस है उसको मिनिमाइज करने में अब कंपनी का मालिक सोच पा रहा था। पहले तो वो यही सोच रहा था कि मैं ऑपरेशंस कैसे रन करूं, अब उसका लॉसेस मिनिमाइज करने की तरफ ध्यान है। इसी से इंट्रोडक्शन हुआ था हमारे वर्ल्ड के फर्स्ट स्टॉक मार्केट का।
यस, और इसी को बोलते हैं शेयर। जब कंपनी का मालिक अपने कंपनी के, कंपनी का वैसे कोई मालिक नहीं होता है, मैंने आपको पढ़ाया था ना, प्रमोटर है जो कंपनी बनाता है, ठीक है। कंपनी लॉ से पैदा होती है, कंपनी मरती भी लॉ से है, ठीक है। बट फिर भी कंपनी का जो आइडिया है, मैं बोलूँगी कंपनी का प्रमोटर क्या करता है, कंपनी का प्रमोटर डिसाइड कर लेता है कि फंड रेजिंग किन सोर्सेज से करनी है। अगर वो शेयर से करनी है तो पब्लिक को शेयर बेचता है अपनी कंपनी के, ठीक है। तो इससे क्या होता है, बहुत सारे शेयर होल्डर्स आते हैं जो पैसे देते हैं एंड वो पैसे को पूल करके शेयर कैपिटल में डाला जाता है एंड वही शेयर कैपिटल बिजनेस का पैसा होता है, ठीक है। तो शेयर आपको समझ आया। अब स्टूडेंट्स एक और लाइन बहुत बहुत ही फेमस है शेयर्स को लेके, वो भी मैं आपको बताना चाहती हूँ। जो लाइन है that is a share is a share in the share capital of company. A share is the is a share in the share capital of company. बात तो सही है, बट यहाँ पे आप मीनिंग को समझिए, बहुत ही ट्रिकी सी लाइन है। यहाँ पे क्या लिखा है, अ शेयर यानी कि जो शेयर्स होते हैं, यहाँ पे किस शेयर की बात कर रहे हैं, जो कंपनी सेल कर रही है, कंपनी सेल कर रही है। सेल को क्या बोलते हैं शेयर्स की दुनिया में, इशू, जो कंपनी इशू कर रही है, ठीक है, ताकि पब्लिक इन शेयर्स को क्या कर ले, पब्लिक इन शेयर्स को परचेज कर ले, ठीक है। अब ये वाला शेयर मतलब क्या, हिस्सा और पार्ट, ठीक है। एंड शेयर कैपिटल मतलब क्या, ये जो शेयर होल्डर्स हैं इन सबसे जो भी फंड रेजिंग हुई उस फंड रेजिंग को पूल किया जाता है। उस फंड रेजिंग को, ये गुल्लक थोड़ी सी खराब बन गई, एक सेकेंड, उस फंड रेजिंग को पूल किया जाता है एंड ये जो पूल्ड अमाउंट है ये क्या कहलाता है, शेयर कैपिटल। समझ आया students? Fund raising from share capital is pooled and transfer to share capital. So a share is a share in the share capital of company. ठीक है, समझ आ गया व्हाट इज शेयर। चलिए अब वापस आते हैं हम issue of shares, जो आज का हमारा एजेंडा था। आपको मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया कि शेयर्स क्या होता है, right students. So the capital obtained by issue of shares is known as share capital. ये मैंने आपको बता दिया, जो भी कैपिटल हम शेयर होल्डर से ऑब्टेन करते हैं उसको हम बोलते हैं share capital. The capital of company is divided into small units called shares. ठीक है, Each share has its nominal value. For example, company can issue 1 lakh shares of rupees 10 each for a total value of 10 lakh. The person holding the share is known as shareholder. अब स्टूडेंट्स, मैंने फॉर्मेशन ऑफ कंपनी में आपको बताया था authorised share capital, issued share capital, subscribed share capital, fully paid up capital, called up capital, ये सब कैपिटल पढ़ाए थे, है ना। थोड़ा सा मैं उसका जिस्ट आपको वापस से रिवाइज करवा रही हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल, जिसको हम रजिस्टर्ड या फिर नॉमिनल कैपिटल भी बोलते हैं। So students, authorised share capital वो कैपिटल होता है जो कंपनी के एमओए में लिखा है। मान लीजिए कंपनी के एमओए में लिखा है कि वो 10 lakh shares at the rate of 100 बेचेगी, तो मतलब इससे ज़्यादा कंपनी नहीं बेच सकती, मैक्सिमम लिमिट है ये, ठीक है। अब इसमें से मान लो इस 10 लाख शेयर्स में से कंपनी ने पाँच लाख शेयर सेल किए, ठीक है, तो ये क्या हो गया, इशूड कैपिटल। इस इशूड में से 4 लाख शेयर्स सब्सक्राइब हो गए, यानी 4 लाख शेयर्स जो है बिक गए, ठीक है, तो इसको बोलेंगे सब्सक्राइब। 4 लाख शेयर्स जो सब्सक्राइब हुए थे उसका पैसा पूरा आ गया, तो उसको बोलेंगे सब्सक्राइब्ड एंड पेड अप। पैसा नहीं आया, subscribe but not paid up. पैसा बुलवाया है उसको बोलते हैं कॉल्ड अप। ये सब आप मैंने आपको पढ़ाया था और ये आप अकाउंट्स में अंबिका मैम के साथ भी सीखोगे, है ना। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे ये बात क्लियर हो गई। तो हर शेयर की एक नॉमिनल वैल्यू होती है। हर शेयर की क्या होती है स्टूडेंट्स, एक नॉमिनल वैल्यू होती है। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी बेच रही है 1 लाख शेयर्स 10 रुपए के हिसाब से, तो ये जो 10 रुपए है, है ना, ये क्या है, फेस वैल्यू। और ये जो 1 लाख शेयर्स है ये क्या है, नंबर ऑफ शेयर्स, ठीक है। For a total value of rupees 10 lakh, और ये टोटल वैल्यू क्या है, ये टोटल इशूड कैपिटल है। ये टोटल क्या है, इशूड कैपिटल है 10 लाख। समझ में आ गया। Person holding the share is known as share holder. तो मैं पढ़ा रही हूँ, मुझे टीचर बोलते हैं, जिसके पास शेयर है उसे शेयर होल्डर बोलते हैं, ठीक है। जो ट्रीट करता है पेशेंट्स को उसे डॉक्टर बोलते हैं। ऐसे सब लोगों के नाम स्पेसिफाइड है या नहीं। सिमिलरली जो शेयर्स होल्ड करता है उसे शेयर होल्डर बोलते हैं। तो आप अगर किसी भी कंपनी में शेयर होल्ड करते हो, आप शेयर होल्डर हो, ठीक है। There are two types of shares commonly issued by company. These are equity shares and preference shares. अब यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको नोट्स में फ्लो चार्ट बनानी है कि जो शेयर्स होते हैं या फिर जो शेयर कैपिटल होता है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, equity shares and preference shares.
ठीक है, equity shares and preference shares, ये भी आपको पता होना चाहिए। सो, अभी तक हमने क्या देखा कि शेयर होल्डर्स वो होते हैं जिनको कंपनी शेयर बेच रही है और वो शेयर्स खरीद चुके हैं, अब वो कंपनी के शेयर होल्डर बन चुके हैं। ठीक है, अब जो कैपिटल एमओए में लिखा होता है उसको बोलते हैं ऑथराइज्ड। ऑथराइज्ड में से जो हिस्सा कंपनी सेल करती है टू रेज द फंड्स उसको बोलते हैं इशूड। इशूड में से जो पब्लिक सब्सक्राइब कर लेती है उसे बोलते हैं सब्सक्राइब। जिसका पैसा आ जाता है सब्सक्राइब एंड पेड अप, जिसका पैसा नहीं आता subscribe but not fully paid up, जो कॉल किया जाता है कॉल्ड अप। ठीक है, तो इस तरीके के शेयर्स होते हैं। अगर कोई शेयर होल्डर पैसे नहीं देता उसको बोलते हैं डिफॉल्टर, यानी कि कॉल इन अरियर। ठीक है, और अगर वो कोई एडवांस में दे देता है उसको बोलते हैं कॉल इन एडवांस। ये सब टर्मिनोलॉजीज आप अकाउंट्स में डिटेल में सीखोगे, है ना स्टूडेंट्स। सो हर शेयर की एक नॉमिनल वैल्यू होती है। शेयर जब इशू होते हैं तो वो एक फेस वैल्यू पे इशू होते हैं एंड टोटल जो इशू एंड, uh, इशू और issued shares into face value जो होती है उसको बोलते हैं इशूड कैपिटल। ठीक है, अब शेयर्स टू टाइप्स के होते हैं, equity shares and preference shares. Crystal clear, हाँ या ना बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में, एंड वीडियो को लाइक जरूर करना। अब सबसे पहले हम बात करते हैं स्टूडेंट्स इक्विटी शेयर्स की। सो इक्विटी शेयर्स को स्टार्ट करने से पहले अगेन मैं इसको आपको प्रैक्टिकली समझाती हूँ। देखिए, कंपनी है, कंपनी में दो तरह के शेयर होल्डर्स होते हैं, एक होते हैं इक्विटी, एक होते हैं प्रेफरेंस। देखिए, इक्विटी शेयर्स भी कंपनी को पैसे देते हैं और कंपनी उनको डिविडेंड देती है, और प्रेफरेंस शेयर्स भी कंपनी को पैसे देते हैं और कंपनी उनको डिविडेंड देती है। तो दोनों में क्या फ़र्क है? दोनों में ये फ़र्क है कि इक्विटी शेयर होल्डर को एकदम नेसेसरी नहीं है डिविडेंड देना। अगर प्रॉफिट हुआ है, आपके पास कैपेबिलिटी है, आपकी हैसियत है देने की कंपनी की, अगर आप प्रॉब्लम में हो तो मत दो। इक्विटी शेयर होल्डर क्या होता है? कंपनी का साथी होता है। ठीक है, जैसे हमारे कुछ फ्रेंड्स होते हैं, ठीक है, अगर हमें पैसों की ज़रूरत हुई, हमने एक फ्रेंड से पैसे मांगे, ठीक है, वो मे-, अ, बचपन से आपका फ्रेंड है, ठीक है, बचपन से आपका फ्रेंड है, राइट, और वो आपको जानता है इनसाइड आउट कि ये तो कभी भी मेरे पैसे ऐसा नहीं करेगा कि वापस ना करे, ठीक है, सो वो आपको तुरंत पैसे दे देगा, पर वो आपसे पैसे वापस भी नहीं मांगेगा, वो बोलेगा इसको देने दो, जब इसका मन हो देने दो इसको। बट आ, दूसरा एक फ्रेंड है जो अभी रिसेंटली आपका फ्रेंड बना है, उसने आपको दो हज़ार रुपये दिए और उसने बोला कि पंद्रह तारीख तक दे देना, आप पंद्रह तारीख तक मत दे के दिखाओ, वो आपका जीना मुश्किल कर देगा। सो यस स्टूडेंट्स, ऐसा ही होता है। सिमिलरली इक्विटी शेयर होल्डर क्या होते हैं? इक्विटी शेयर होल्डर कंपनी के ओनर्स होते हैं, पार्ट ओनर्स, वो कंपनी के साथ ही होते हैं। वो बोलते हैं कि अगर आपके पास अभी पैसे नहीं है कोई बात नहीं, बाद में दे देना, ठीक है, तो वो लेटर ऑन भी डिविडेंड क्लेम कर सकते हैं। बट प्रेफरेंस शेयर होल्डर जिस तारीख पर, जिस समय पर उनको डिविडेंड प्रॉमिस किया गया उसी वक्त देना पड़ेगा। ये एक तरह से प्रेफरेंस शेयर होल्डर अगर कंपनी रख रही है ना, अगर प्रेफरेंस शेयर्स को बेच रही है तो कंपनी कर्जा ले रही है, इस तरीके से समझ लो, ठीक है।
रेट ऑफ इंटरेस्ट भी फिक्स होता है इनका, इनका पेमेंट का मैच्योरिटी भी फिक्स होता है, डेट भी फिक्स होती है, समय भी फिक्स होता है, सब फिक्स होता है, उसी समय पे पेमेंट देनी होती है, ठीक है। जैसे मान लो आप बैंक से लोन लेते हो, उसी समय पे देना होगा ना, ईएमआई या फिर जो भी इंस्टॉलमेंट होगी आपको जिस समय बोला उसी समय देना होगा, नहीं तो जो आपने कोलेटरल रखा है वो नीलाम करके पैसे ले लेंगे, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप कोई मनी लेंडर से पैसे लेते हो तो उससे आप, वो आपको जानता है, उससे आप एक्सटेंशन भी मांग सकते हो क्योंकि वो आपको समझता है, ठीक है, वो आपका फैमिली फ्रेंड या कोई कुछ भी हो सकता है। सिमिलरली इक्विटी शेयर्स क्या होते हैं, साथी होते हैं कंपनी के, वो कंपनी की मीटिंग्स में भी पार्ट लेते हैं, कंपनी को डिसीजन मेकिंग में भी हेल्प करते हैं, इनके पास वोटिंग राइट्स भी होती हैं। बट प्रेफरेंस शेयर्स जो हैं ये बोलते हैं हमें कोई मतलब नहीं, आप कमाओ चाहे नहीं, हमारा इस तारीख को पैसा आ जाना चाहिए, हमने आपको शेयर्स दिए हैं, आप डिविडेंड भी टाइम पे दो, वो पैसा भी टाइम पे रिटर्न करो, अगर नहीं दोगे तो ब्याज सहित रिटर्न करो, ब्याज की टोपी के साथ वो चलते हैं। Ten percent preference shares, twelve percent preference shares, समझ में आ गया? सो, इसलिए इक्विटी शेयर बनना किसी कंपनी में फायदेमंद तो है, बट उसके साथ साथ आपको कंपनी के ऊपर या नीचे होने के लॉसेस को भी, लॉसेस में भी साथ ही बनना होता है। मान लो कंपनी का डाउनफॉल आ गया, it is unable to pay dividend, company सबसे पहले आपसे ही बोलेगी सर हम पैसे नहीं दे पा रहे इस बार डिविडेंड के। बट प्रेफरेंस शेयर से अगर कंपनी ने ऐसा बोल दिया ना तो प्रेफरेंस शेयर बोलेगा ओके आप मत दो, we have a lot of things to do, है ना। तो इस तरीके से वो उन पे केस भी कर सकते हैं अगर डिविडेंड नहीं दिया तो। इसलिए प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कभी भी कंपनी टाटा बाय बाय नहीं बोल सकती अगर उनसे फंड रेजिंग की है तो, ठीक है। पर फिर भी इक्विटी शेयर होल्डर को बोल सकते हैं थोड़ी देर, थोड़े दिन रुक जाओ, है ना। वो इक्विटी शेयर होल्डर कंपनी के साथ ही होते हैं, वो कंपनी की मीटिंग्स में भी पार्ट लेते हैं। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कंपनी की मीटिंग्स में पार्ट लेने का अनुमति नहीं होती, ठीक है। सो, अब equity shares represent the ownership of company, समझ आया? Equity share represent the ownership of company and thus capital raised by equity raised by issue of shares is known as ownership capital. तो जितना भी कैपिटल हम इक्विटी शेयर्स से रेज करते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर से रेज करते हैं, उनसे बोलते हैं ओनरशिप कैपिटल, ठीक है। और the owners funds, equity share holder को फिक्स्ड डिविडेंड नहीं मिलता, do not get a fixed dividend but are paid on the basis of earning of the company. Company ने ज़्यादा अर्न किया तो ज़्यादा भी मिल जाता है, कंपनी ने कम अर्न किया तो उस उन दिनों में इनको ध्यान रखना पड़ता है कि वो कंपनी के साथ ही बने रहे। Okay, so they are referred to as residual owners since they receive what is left after all other claims on the company's income and assets have been settled. ठीक है, सो जैसे आप किसी शादी में जाते हो, ठीक है, शादी के पूरे फंक्शंस हो जाते हैं, केटरिंग चालू हो जाती है और खाना वाना लोग खाने रखते हैं, और आप एकदम आखिरी में जाते हो तो क्या आपको डिशेस मिलती हैं? नहीं मिलती ना।
आप क्या खाते हो, जो बचा पुचा है वही खा लेते हो, है ना, जिसकी, जिसके स्टॉल पे जो बचा होगा वो खा लोगे। नॉर्मली खाना ही बचता है, डिशेस, डोसा ये सब नहीं बचता। सिमिलरली इक्विटी शेयर होल्डर्स को सब बचा पुचा मिलता है। कंपनी की अर्निंग्स हुई तो ज़्यादा भी मिल जाएगा, है ना। कंपनी की अर्निंग्स नहीं हुई तो फिर जितनी अर्निंग्स हैं उसी में समझौता करना पड़ता है। तो इनको बोलते हैं बचे पुचे ओनर्स, यानी रेसिडुअल ओनर्स, है ना। तो जो आखिरी में बच गया वो इनका, ठीक है। पहले सबको पे कर दिया जाता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, सिक्योर डिबेंचर होल्डर्स को, इनको सबसे आखिरी में पे किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये कंपनी के साथ ही है। अब आप मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, क्या इक्विटी शेयर होल्डर बनना फायदेमंद है, जितना मैंने समझा है आपको अभी तक उस केस में। सो स्टूडेंट समझ गए। So claims on the company's income and assets have been settled. तो जब कंपनी के सारे क्लेम सेटल हो जाते हैं, बाद में इनको पैसे दिए जाते हैं। Okay, now they enjoy the reward as well and bear the risk of ownership. Ownership का रिस्क तो वो बियर करते हैं, बट अगर ज़्यादा कमाई हो गई ना तो कंपनी इनको ज़्यादा पैसे भी देती है, ठीक है। Their liability however is limited to the extent of capital contributed by them in the company. कोई भी शेयर हो, चाहे वो इक्विटी शेयर होल्डर हो, चाहे वो प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो, वो अनपेड वैल्यू ऑफ शेयर तक ही लायबल होता है। उसकी अनलिमिटेड लाइबिलिटी नहीं होती, लिमिटेड लाइबिलिटी होती है। कैसे? मैंने आपको बताया था, मान लीजिए कोई कंपनी है, उसमें एक शेयर होल्डर है अशोक, उसके सौ शेयर हैं, एक शेयर की फेस वैल्यू दस रुपये है, ठीक है, और इस दस रुपये में वो एप्लीकेशन का पैसा दे चुका है तीन रुपये, अलॉटमेंट का पैसा दे चुका है दो रुपये, फिर फर्स्ट कॉल का पैसा भी वो दे चुका है तीन रुपये, बचा है फाइनल कॉल का पैसा। इंस्टॉलमेंट में कंपनी पैसे बुलवा रही है, तो ये जो फाइनल कॉल का पैसा बचा है ना स्टूडेंट्स, केवल अशोक इसके लिए लायबल होगा। कंपनी को अगर ज़्यादा रुपए की ज़रूरत है तो कंपनी उससे हज़ार रुपए नहीं बुलवा सकती, कंपनी उससे केवल बोलेगी दो सौ रुपये लाओ, है ना, हंड्रेड इंटू टू, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी। तो चाहे वो इक्विटी शेयर होल्डर हो चाहे प्रेफरेंस शेयर, उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, ठीक है। Further through their right to vote these share holder have the right to participate in the management of the company. इनके पास क्या होता है? राइट टू वोट, यानी मीटिंग्स में, डिसीजन में वोटिंग करने का हक। वोटिंग कैसे होती है? वोटिंग बहुत सारे तरीके से होती है। By show of hands, first method होता है show of hands, I am I am in this, तो आपको हाथ दिखाना होता है, show of hands. By voting on a machine, आपको एक मशीन प्रोवाइड होती है, वहां पर आपको वोट करना होता है और सामने स्क्रीन पर प्रोजेक्टर पर प्ले होते हैं वोट्स, ठीक है। तो उसको बोलते हैं बाय पोल, बाय पोल, ठीक है। तो इस तरीके से चीजें चलती हैं रियल वर्ल्ड में, ठीक है। सो इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास बेनिफिट होता है कि उनके पास होता है राइट टू वोट, और उसके साथ इन शेयर होल्डर्स को राइट होता है पार्टिसिपेट करने का मैनेजमेंट में, कंपनी के मैनेजमेंट में। ओके स्टूडेंट्स, इनकी लाइबिलिटी भी क्या होती है? लिमिटेड। अब मेरिट्स क्या हैं इक्विटी शेयर्स के, वो पढ़ते हैं। The important merits of raising funds through issuing equity shares are given as below. Equity shareholder are suitable for investors who are willing to assume risk for higher returns. ये उन लोगों के लिए सूटेबल है जो रिस्क लेने के लिए रेडी हैं। जितनी ज़्यादा रिस्क लेंगे उतने ज़्यादा रिटर्न्स मिलते हैं, ऐसा माना जाता है इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए। सो, ये उन इन्वेस्टर्स के लिए रिलेवेंट है जो क्या लेना चाहते हैं, रिस्क लेना चाहते हैं। Payment of dividend to equity share holder is not compulsory. अगर आपकी कंपनी में अर्निंग नहीं है आप मत पे करो। अगर आपको कैपिटल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है मत पे करो इक्विटी शेयर होल्डर को। सो इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड पे करना जरूरी नहीं है। Therefore there is no burden on the company in this respect. Company के ऊपर बर्डन नहीं, जैसे preference share holder, preference share holder तो बार बार बोलता है अगर आपने नहीं दिया तो बस देख लेना, उनका फिक्स डेट होता है, फिक्स टाइम होता है मैच्योरिटी का, ठीक है। पर इक्विटी शेयर होल्डर के साथ ऐसा नहीं होता है, इसलिए कंपनी थोड़ा रिलैक्स रहती है इनके साथ, ठीक है। Equity capital serves as permanent capital as it is to be repaid only at the time of liquidation of the company, ठीक है। सो, जो भी इक्विटी शेयर होल्डर होता है जब वो कंपनी में फंड्स देता है ना, तो कंपनी इसको कब वापस करेगी, वाइंडिंग अप के टाइम पे। वाइंडिंग अप मतलब जब कंपनी बंद हो रही हो, बीच में पैसे नहीं मांग सकती है, ठीक है। सो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, परमानेंट कैपिटल। समझ आ रही है बात? As it stands last in the list of claims. Claims मतलब जब सबके पैसे दे दिए जाते हैं तब आखिरी में ये रेसिडुअल ओनर्स होते हैं, तो इसलिए इनको आखिरी में पैसे दिए जाते हैं। It provides a cushion for creditors in the event of winding up of company. Creditors के लिए कुशन है, ठीक है। तो क्रेडिटर्स को कुशन प्रोवाइड करते हैं जिस पे बैठ के क्रेडिटर्स आराम से पैसे एंजॉय कर सके, ठीक है। सो ये बेसिकली कंपनी के साथ ही होते हैं, ठीक है। ये वो कंपनी के दोस्त होते हैं जिनको जो आप बोलो वो चलेगा, ठीक है। Equity capital provides credit worthiness to the company and confidence to the prospective loan providers. Equity अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा इक्विटी ओनर्स है ना, तो वो कंपनी की क्रेडिट वर्दीनेस बताते हैं, यानी कंपनी के साथ अगर वो जुड़े हुए हैं मतलब उनको कंपनी पे भरोसा है, तो कंपनी की क्रेडिट वर्दीनेस यानी पैसा वापस करने की हैसियत बताते हैं वो, ठीक है। और कॉन्फिडेंस मिलता है लोन गिवर्स को, ठीक है। लोन जो प्रोवाइड करते हैं ना उनको भी कॉन्फिडेंस मिलता है, जब ये टिके हुए हैं तो कुछ तो बात होगी कंपनी में। Now funds can be raised through equity issue without creating any charge on the assets of the company. अब आप अगर इक्विटी शेयर बेच रहे हो, ठीक है, और मान लो आप वाइंडिंग अप के टाइम पे पैसे नहीं दे पाए, आपकी कंपनी का दिवालिया हो गया, यानी कि आपकी कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई, ठीक है, और आपके पास पैसे नहीं है, तो क्या आपके एसेट बेच के इक्विटी शेयर होल्डर को पैसे दिए जाएंगे? नो। क्या आपकी जमा पूंजी से इक्विटी शेयर होल्डर को पैसे दिए जाएंगे? No. So equity share holder does not create any charge on the assets of the company, ठीक है। The assets of the company are therefore to be mortgaged for the purpose of borrowings if they need to be. अगर आपको एसेट्स के बदले में ही लोन या पैसा चाहिए तो आप बैंक के पास जाओ, वो एसेट को गिरवी रखो, फर्नीचर हो गया, मशीन हो गई, उसको गिरवी रखो एंड पैसे ले लो। तो एसेट से आप लोन ले सकते हो मॉर्टगेज करके एसेट को, ठीक है।
Democratic control over the management of the company is assured due to voting rights of equity shareholder. अब डेमोक्रेटिक कंट्रोल क्या होता है? What is democracy? Democratic, democracy, uh, democratic government में क्या होता है students? Of the people, for the people and by the people. अब ये इक्विटी शेयर होल्डर का नारा क्या होता है? For the company, of the company and by the company, है ना। We abide by all laws of company, ठीक है। तो जैसे हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, जैसे हम अपने नेता को चुनते हैं, हम खुद तो देश के डिसीजन नहीं ले सकते, तो हमने प्राइम मिनिस्टर को चुना, हमने हमारी गवर्नमेंट को चुना, ठीक है, हम रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं। सिमिलरली जो डिसीजंस होते हैं वो एम एल एज और एम पीज बाय वोटिंग लेते हैं, जैसे आर्टिकल 370 के लिए वोटिंग हुई थी, आपने देखा होगा, ठीक है। पर यहाँ पर भी उसी तरह का कंट्रोल होता है, है ना। यहाँ पर भी एक मीटिंग होती है प्रॉपर, उसमें वोटिंग होती है, तो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ कंट्रोल देखा गया है कंपनीज में, ठीक है। सो ये हो गया अपना इक्विटी शेयर होल्डर्स का मेरिट्स। अब आते हैं लिमिटेशंस पर। The major limitations of raising funds through equity share are as follows. Investors who want a steady income may not prefer equity share as equity share get fluctuating returns. अगर आपको हर महीने फिक्स्ड इनकम चाहिए, जब भी शेयर्स पे डिविडेंड होता है आपको फिक्स्ड डिविडेंड चाहिए, तो आप इस इक्विटी शेयर को मत, इक्विटी शेयर्स के थ्रू मत फंड रेजिंग करवाइए कंपनी की। आप शेयर्स परचेज ही मत करो इक्विटी शेयर्स के, क्योंकि इक्विटी शेयर होल्डर कंपनी के ओनर्स होते हैं, तो उनको नुकसान की भी भरपाई झेलनी पड़ती है, ठीक है। नुकसान की भरपाई नहीं करते वो, बट नुकसान होता है ना कंपनी को, तो इनको डिविडेंड नहीं मिलता, तो कभी कम डिविडेंड मिलेगा, कभी ज़्यादा, कभी बहुत ज़्यादा, फ्लक्चुएटिंग रिटर्न्स होते हैं। इस वजह से थोड़ा सा लोग कम प्रेफर करते हैं। The cost of equity share is generally more as compare to the cost of raising funds through other sources. So अगर हम इक्विटी शेयर से फंड रेजिंग करते हैं तो उनका कॉस्ट ज़्यादा होता है, क्योंकि हम यहाँ पे एक्चुअली शेयर होल्डर नहीं बना रहे, हम यहाँ कंपनी के ओनर्स बना रहे हैं, फ्यूचर ओनर्स जो कंपनी के साथ ही रहेंगे। Okay, now issue of additional equity shares dilutes the voting power and earnings of existing equity shareholder. अगर आप ज़्यादा इक्विटी शेयर होल्डर ऑलरेडी आपने इक्विटी शेयर्स बेच के रखे हैं, अब आप और इक्विटी शेयर्स से पैसा रेज कर रहे हो, तो क्या होगा कि वोटिंग पावर डाइल्यूट हो जाती है एग्जिस्टिंग और न्यू वालों में डाइल्यूट हो जाती है। मतलब मान लो अगर इनके पास 2% वोटिंग पावर थी, 10% थी, तो 5 उनको दे दी जाएगी, न्यू वालों को 5 एग्जिस्टिंग के पास रहेगी। ऐसे कंट्रोल डाइल्यूट हो जाता है। बट उससे ज़्यादा वोटिंग पावर वो नहीं दे सकते, उससे ज़्यादा ओनर नहीं बना सकते, क्योंकि फिर तो वो कंपनी के ओनर ही बन जाएंगे। Now more formalities and procedural delays are involved while raising funds through equity share. ज़्यादा फॉर्मेलिटी लगती है यहाँ पर as compare to the preference shares, form वगैरह थोड़े अलग होते हैं। ओके, सो मैं आपको ये पूरा जो है इक्विटी शेयर एक बार रिकैप करवा देती हूँ। सबसे पहले मैंने आपको बोला इक्विटी शेयर होल्डर क्या होते हैं स्टूडेंट्स, ओनरशिप ओनरशिप ऑफ द कंपनी होती है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आप फंड्स रेज कर रहे हो उसको ओनर्स फंड्स बोलते हैं या ओनरशिप कैपिटल बोलते हैं। यहाँ पर इनको फिक्स्ड डिविडेंड नहीं मिलता है ना। इनको डिविडेंड कैसे मिलता है? On the basis of earnings. अगर ज़्यादा अर्निंग हुई, अर्निंग ज़्यादा तो डिविडेंड ज़्यादा, अर्निंग कम तो डिविडेंड भी कम। अब ये रेसिडुअल ओनर्स होते हैं, यानी जो भी बचा है सारे क्लेम्स को पे करने के बाद उस अमाउंट में से इक्विटी शेयर होल्डर्स को डिविडेंड पे किया जाता है, ठीक है। ये भी था कीवर्ड। अब इसके बाद मैंने बताया था ये रिवॉर्ड मिलता है इनको, लिमिटेड लाइबिलिटी होती है और इनके पास राइट टू वोट होता है। मेरिट्स क्या क्या हैं? उन इन्वेस्टर्स के लिए सूटेबल है जो रिस्क लेना चाहें, ठीक है, और जो पेमेंट ऑफ डिविडेंड अगर लेट भी हो उनको चले, उनके लिए सूटेबल है। पेमेंट ऑफ डिविडेंड इनके लिए कंपलसरी नहीं होता है स्टूडेंट्स। इसके बाद परमानेंट कैपिटल कहलाता है क्योंकि ये क्या पैसा कब देना है हमें वापस, at the time of winding up. इसके बाद स्टूडेंट्स इक्विटी शेयर होल्डर जो है क्रेडिट वर्दीनेस प्रोवाइड करते हैं कंपनी को और उसके साथ साथ कॉन्फिडेंस भी। फंड्स जो आप रेस कर रहे हो इस पर आप एसेट्स पे कोई चार्ज नहीं होगा एंड लास्ट डेमोक्रेटिक कंट्रोल होता है। लिमिटेशंस में हमने चार पढ़े थे अभी। यहाँ पे स्टेडी इनकम कभी नहीं मिलती, इक्विटी शेयर्स को फ्लक्चुएटिंग रिटर्न्स मिलते हैं एंड कॉस्ट जनरली ज़्यादा होता है। एडिशनल इक्विटी शेयर जो है डाइल्यूट हो जाता है, एडिशनल इक्विटी शेयर के इशू से वोटिंग पावर डाइल्यूट हो जाती है और लास्टली प्रोसीजरल डिलेज होते हैं, बहुत सारा फॉर्मेलिटीज़ हैं। अब प्रेफरेंस शेयर्स स्टार्ट करेंगे, इसको एक बार रीड करो देन हम आगे बढ़ते हैं। सो, अब हम प्रेफरेंस शेयर्स को डिटेल में पढ़ेंगे। I know कि आपको इक्विटी शेयर्स पूरा अच्छे से समझ में आ गया कि उससे कैसे फंड रेजिंग होती है। Now the capital raised by issue of preference shares is called preference share capital. मैंने आपको बताया था ये कंपनी के साथ ही बिल्कुल भी नहीं होते, ऐसा होता है कि कंपनी ने इनसे कर्जा लिया है ऐसा मान लो, ठीक है। सो कैपिटल रेज्ड जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स से हम कैपिटल रेज करते हैं, हम मतलब कंपनी, उसको क्या बोलते हैं, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ठीक है। Now the preference shareholders enjoy a preferential position uh, over equity shareholder in two ways. अब प्रेफरेंशियल पोजीशन ये वर्ड का मतलब क्या होता है, ठीक है। जैसे आप कोई कॉलेज में एडमिशन लेते थे सी यू ई टी आने से पहले, तो क्या होता था कि जो बच्चे कट ऑफ से ऊपर मार्क्स लाते हैं उनको प्रेफरेंस दी जाती है एंड जो कट ऑफ से कम मार्क्स होते हैं जिनके, उनको लास्ट में देखा जाता है, वेटिंग लिस्ट में डाल दिया जाता है। तो प्रेफरेंस किनको मिलती है, जिनके ज़्यादा नंबर हो, और किनको कम प्रेफरेंस मिलती है, जिनके कम नंबर हो। प्रेफरेंस मतलब क्या होता है कि आपको किसी से ऊपर रखा जा रहा है, राइट स्टूडेंट्स। आप यहाँ पर प्रेफरेंशियल पोजिशंस एंजॉय करते हैं, यानी कि अगर हम देखें तो preference share holders, preference share holders equity share holders से ऊपर हैं।
इक्विटी शेयर होल्डर से ऊपर है, ठीक है। मतलब क्या ये बड़े बन गए? नहीं, ये बड़े नहीं बन गए, ये इसलिए ऊपर है क्योंकि कंपनी जब पैसे देती है ना तो सबसे पहले इनको पैसे देती है और बाद में इनको देती है। ये वो मौसा जी और मामी हैं जो बिना खाए पिए नहीं जा सकते, है ना, पहले इनको देना पड़ता है और बाद में खुद इक्विटी शेयर होल्डर जो ओनर्स हैं उनको देना पड़ता है, ठीक है। सो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स कंपनी के मेहमान होते हैं, ऐसे मेहमान जिनकी बहुत खातिरदारी करनी होती है, है ना, इसलिए इनको क्या दी जाती है? प्रेफरेंस, यानी इनको क्या दी जाती है? इज्जत, ठीक है। नाउ अब क्यों दी जाती है, क्यों इनकी प्रेफरेंशियल पोजीशन है, ठीक है। First, receiving a fixed rate of dividend, इनको जो डिविडेंड मिलता है ना इसका रेट फिक्स है, रेट ऑफ डिविडेंड फिक्स है, इनको पहले से ही पता होता है कि इनको कितना रिटर्न मिलेगा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इनका कितना है, ठीक है। उसके बाद out of the net profits of the company before any dividend is declared for equity shareholders, है ना, मतलब किसी को भी आपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को पैसे आ, भले आपने दिए हो नहीं दिए हो, ठीक है, सबसे पहले आपको इनको देना है, ठीक है। जैसे ही प्रॉफिट आ गए, कंपनी के इतने प्रॉफिट हैं, सबसे पहले गुल्लक में से जो प्रॉफिट्स हैं उसकी जो गुल्लक है उसमें से पैसे निकालो एंड इनको थमाओ, क्योंकि अगर इनको पैसे नहीं दिए तो ये एक टोपी के साथ घूमते हैं जिसका मतलब है ब्याज, सूद समेत पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। Now receiving their capital after the claims of company's creditors have been settled at the time of liquid, uh, liquidation. अब इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं, इनको क्या होता है, जब अपन क्रेडिटर को पैसे दे दे, डिबेंचर होल्डर को पैसे दे दे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसे दे दे, कंपनी ने अगर कोई लोन लेके रखा है लोन की जो इंस्टॉलमेंट है वो दे दे, बाद में जो पैसा बचेगा, जो लेफ्ट आउट मनी है, इसमें से इन बेचारों को पैसा दिया जाता है, ठीक है। बट बेचारा भी नहीं बोल सकते, ये लोग एंजॉय करते हैं voting rights, decision making, owner होते हैं कंपनी के, ओनर्स फंड कहलाते हैं इनका दिया हुआ पैसा, और ये कंपनी के साथ ही होते हैं। बट फ्लक्चुएटिंग रिटर्न्स मिलते हैं। और ऐसा भी होता है स्टूडेंट्स कई बार कि बहुत ज़्यादा कंपनी ने कमा लिया तो इनकी जेबें तो पूरे साल भर की एक ही बार में भर जाती हैं, ठीक है। सो इस तरीके से जो लेफ्ट आउट अमाउंट होता है ना वही इनको दिया जाता है, ठीक है। जैसे अपन को अगर भूख लगी होती है तो मम्मी अपनी भी थाली दे देती है, मम्मी बोलती है तू खा ले मैं देख लूँगी, है ना। तो ये मम्मी की तरह होते हैं, ठीक है, कि सब ले लो, बाद में जो बचेगा हम देख लेंगे, ठीक है। फिर लास्ट में बचे नहीं बचे उसका कोई उन, उनसे कोई नहीं पूछता हाउ आर यू फीलिंग, है ना। तो इक्विटी शेयर होल्डर से हम पूछ लेते हैं ना students, how are you feeling, ठीक है। So equity share holders left out में काम चला लेते हैं, बट कई बार उन्हें ज़्यादा भी मिल जाता है, है ना। सो प्रेफरेंस शेयर होल्डर ऐसे नहीं है, वो बोलेंगे सबसे पहले तो मुझे पैसे दो, सबसे पहले मुझे पैसे दो, बाढ़ में गई आपकी अर्निंग हुई है नहीं हुई है हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सबसे पहले क्या चाहिए, हमें पैसे चाहिए वापस, हमने इन्वेस्ट किया आपकी कंपनी में, सबसे पहले हमें पैसे दो।
ओके, तो इसलिए इनकी क्या है, प्रेफरेंशियल पोजीशन है। दो चीज़ें हैं, डिविडेंड पहले मिलता है और क्लेम्स भी सबसे पहले इनका क्लियर होता है। In other words, as compared to the equity shareholders, the preference shareholders have preferential claim over dividend and repayment of capital. सबसे पहले इनका कैपिटल वापस किया जाता है, इनके पास प्रेफरेंस है, ठीक है। Preference shares resemble debentures as they bear fixed rate of return. चाहे प्रेफरेंस शेयर होल्डर बोल लो, चाहे बैंक लोन बोल लो, चाहे डिबेंचर बोल लो, इन सब की जो सीरत है ना, इन, इन सब की जो नियत है वो एक ही है, सबसे पहले हमें पैसे दो। तो इसलिए रिसेंबल करते हैं आपस में, रिसेंबल मतलब एक से लगते हैं आपस में। Also the dividend is payable only at the discretion of the directors and only out of profit after tax to the extent of these resemble equity shares. तो जब डिविडेंड जो है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से पे होता है, एक्सटेंट ऑफ शेयर कैपिटल तक ही पे होता है, ज़्यादा पे नहीं होता। सो, इस एक्सटेंट तक वो शेयर, इक्विटी शेयर से भी थोड़ा बहुत रिसेंबल करते हैं, बट इक्विटी शेयर्स के पास वोटिंग राइट होती है, इनके पास नहीं होती, right students. Thus preference shares have some characteristics of both equity and debentures. Preference share holders generally do not enjoy any voting rights. अब जब इतना आप चादर ओढ़ के बैठ गए हो कि मुझे सब लाके दो, तो आपको वोटिंग राइट क्यों दी जाएगी? आपसे बोलेंगे चुप, सिर्फ पैसे दो और जाओ, है ना। आपको टाइम टू टाइम इंटरेस्ट मिल जाएगा आपका, आपको टाइम टू टाइम डिविडेंड मिल जाएगा, ठीक है। बाकी चुप रहो, बोलने का हक नहीं है आपको कुछ भी मीटिंग्स में, वोटिंग राइट नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया अपना preference share holders. A company issue different types of preference shares. अब प्रेफरेंस शेयर्स के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, ठीक है, क्यूमुलेटिव एंड नॉन क्यूमुलेटिव। अब इसका मतलब क्या होता है students? Cumulative preference shares which enjoy the right to accumulate unpaid dividends in the future year in case the same is not paid during the year are known as cumulative preference shares. On the other hand, on non-cumulative share, the dividend is not accumulated if not paid in the particular year. अब इसको समझाती हूँ मैं आपको। देखिए स्टूडेंट्स, कंपनी ने इशू किए थे 10% thousand preference shares at the rate of 100 rupees each. इस पे डिविडेंड बनता था 2000 रुपये। ऐसा कैलकुलेट किया था कंपनी ने कि इनका डिविडेंड बनता है 2000 रुपये। बट उस पर्टिकुलर, उस पर्टिकुलर, अ, ईयर में क्या हुआ, लॉस, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो छोड़ो, लॉस जनरेट हो गया, ठीक है, टैक्स भी नहीं पे कर पाई कंपनी, तो इनको डिविडेंड कैसे देगी? तो मान लीजिए वो ईयर था 2023, इसमें पैसे नहीं दिए। अब क्या हुआ, अगले साल आई 2024, तो 2024 का जो डिविडेंड बन रहा था वो था 4000, और ये जो 2000 था ये तो पुराना डिविडेंड था, और यहाँ पर अब खूब सारे प्रॉफिट्स हुए कंपनी को, तो अब कंपनी पुराना वाला भी पे करेगी और इस साल का भी पे करेगी, ठीक है। इस साल का तो पे करना ही है, पुराना वाला आने वाले साल में पे कर देगी, इसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव। और नॉन क्यूमुलेटिव क्या होता है कि अगर यहाँ पे कंपनी ने पे नहीं किए तो tata bye bye, company will not pay in future. समझ गए? So cumulative preference shares, the preference shares which enjoy the right to accumulate unpaid dividend in the future years in case the same is not paid during the year are called as cumulative preference shares. On the other hand, non-cumulative preference shares dividend is not carry forward to the next year. ठीक है, समझ में आ गया। इसको मैं आपको एक शॉर्ट में लिखवा देती हूँ। अगर डिविडेंड अगले साल तक कैरी हो सकता है तो क्यूमुलेटिव, अगर डिविडेंड अगले साल तक कैरी नहीं हो सकता नॉन क्यूमुलेटिव। क्लियर? इसको आप इस लाइन को हिंदी में लिख सकते हो। चलिए स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक करिए, मुझे पता है आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं participating and non participating. Participate मतलब क्या मैम? ये जो शेयर होल्डर्स होते हैं ना, ये एनुअल फंक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, ये जन गण मन गाते हैं, ये भारत माता की जय बोलते हैं, और ये जो शेयर होल्डर्स हैं ना, ये डांस भी करते हैं। सो, क्या ये पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स हुए? पार्टिसिपेट करना मतलब एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं करना, ठीक है। देखिए पार्टिसिपेटिंग एंड नॉन पार्टिसिपेटिंग का मतलब क्या होता है। So, preference shares which have the right to participate in further surplus of the company shares which after the dividend at a certain rate had been paid on the equity share are called participating preference shares. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। समझ में नहीं आएगा अभी, बट मैं आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाऊंगी, है ना। आप जब रीड करते हो ना फर्स्ट टाइम ncert, आपको ऐसा लगता है मैम ये क्या लिखा है इसमें, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा, ठीक है। पर नॉट टू वरी, मैंने बहुत सारे ऐसे कमेंट्स पढ़े हैं, मैम आप ना बहुत स्लो पढ़ाते हो, आपके वीडियो में तो हमें थ्री एक्स स्पीड लगा के। स्टूडेंट्स मैं आपको इतना डिटेल में पढ़ा रही हूँ ना, आप विश्वास नहीं करोगे, no one is teaching in this in depth detail, ठीक है। मैं आपको एक एक वर्ड का मीनिंग समझाती हूँ तो उसमें टाइम लगता है, ठीक है। Now preference shares which have a right to participate in the further surplus of company shares which after dividend at a certain rate has been paid on equity shares are called as participating preference shares. ध्यान से पढ़िए, preference shares which have a right to participate in the further surplus of the company shares which after the dividend at a certain rate has been paid on equity shares are called as participating preference shares. ठीक है, अब कई बार कंपनी के पास इक्विटी शेयर्स को पे करने के बाद भी पैसा बच जाता है, ठीक है, तो पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स को वो पैसा दिया जाता है या वो शेयर्स दिए जाते हैं, ठीक है। सो मतलब कंपनी ने बहुत ज़्यादा सरप्लस कमा लिया है, बहुत ज़्यादा कंपनी में डबल ट्रिपल रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, तो इक्विटी शेयर होल्डर को भी पे कर दिया, तो अब बचा पुचा पैसा कहाँ जाए, पड़ा तो है, पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स को दे दो, वो खुश हो जाएंगे, ठीक है, बचे बुचे शेयर्स या फिर पैसा, है ना। तो जितना भी सरप्लस है कंपनी में अगर हमने डिविडेंड पे कर दिया इक्विटी शेयर का, उसके बाद भी बचा हुआ है, ठीक है, तो फिर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स को दे दो, और नॉन पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स को ऐसी कोई राइट्स नहीं मिलती हैं। और कई बार तो ऐसा होता है पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स को वोटिंग राइट्स भी मिल जाती है उनके, अगर उनका कुछ अफेक्ट हो रहा है तो, अगर उनका कुछ डिसीजंस, उनसे रिलेटेड कोई डिसीजंस लिए जा रहे हैं तो उनको वोटिंग राइट मिलती है। कंपनी के रेस्ट ऑफ द डिसीजन में वो पार्ट नहीं लेते, उनका राइट अफेक्ट हो रहा है तो वो बोल सकते हैं, ठीक है। Now convertible and non convertible. मेरे पास प्रेफरेंस शेयर्स थे, मैंने सोचा कि यार दो साल I have been a preference share holder and I have earned pretty good amount, पर फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड था, बट वहीं इक्विटी शेयर होल्डर तो बहुत सरप्लस एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं इक्विटी शेयर होल्डर बन जाती हूँ। तो प्रेफरेंस शेयर्स इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट करना, इसको बोलते हैं कन्वर्टेबल। जो कन्वर्ट नहीं हो सकते उसको बोलते हैं non convertible. So Preference shares that can be converted into equity shares within a specified period of time are known as, within a specified period of time are known as convertible shares. On the other hand, which cannot be converted into equity shares are known as non-convertible preference shares. Okay, तो ये था अपना convertible and non-convertible. अब merits of preference shares. Merits क्या-क्या होते हैं? सबसे पहले तो स्टेडी इनकम, सबसे बड़ा मेरिट है ना, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, प्रॉफिट जनरेट हुआ है, सबसे पहले आपको पैसा दिया जाएगा। फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न, आपको पता होता है कितना रिटर्न आपको मिलेगा। Next, preference share are useful to those investor who want fixed rate of return with comparatively low risk. ये ऐसे लोगों के लिए जो रिस्क ही नहीं लेना चाहते अपनी लाइफ में, ठीक है। It does not affect the control of equity share holder over the management as preference share holder do not have voting rights. इनका मैनेजमेंट में बोलने का कोई हक नहीं होता, तो इनके क्या है, इनका, इनकी वजह से कंपनी का कंट्रोल अफेक्ट नहीं होता कभी, तो ये भी एक मेरिट है कंपनी के लिए। Payment of fixed rate of dividend to preference shares may enable the company to declare higher rates of dividend for equity shareholders in the good times. तो कई बार क्या होता है कि फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड इनको देना पड़ता है, इस वजह से हमें कई बार इक्विटी शेयर होल्डर को हाई रेट ऑफ डिविडेंड देना होता है, जो कि अगेन एक मेरिट है शेयर होल्डर्स के लिए। Preference share holder have a preferential right of repayment over equity share holder, इनको सबसे पहले, अ, प्रेफरेंस दी जाती है पैसे देते टाइम, और इक्विटी शेयर होल्डर को लिक्विडेशन के टाइम पर रिटर्न होता है amount. Preference share holder does not create sort of charge against any assets of the company, है ना, तो ये तो इक्विटी शेयर होल्डर भी नहीं क्रिएट करते थे, तो this is also a merit. Now limitations, limitations भी हैं। Preference share holder are not suitable for those investor who are willing to take risk and interested in high return. ऐसे लोग जो रिस्क लेके ज़्यादा रिटर्न्स कमाना चाहते हैं उनके लिए प्रेफरेंस शेयर्स नहीं है, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर सेफर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। Preference share capital dilutes the claims of equity share over the assets of the company. Rate of dividend जो है प्रेफरेंस शेयर्स पे हाई होता है और रेट ऑफ डिबेंचर्स से, तो इसलिए ये लिमिटेशन है, है ना, कंपनी को ज़्यादा ब्याज देना पड़ता है। As the dividend on these shares is to be paid only when the company earns profit, there is no assured return for investors. Company को जब प्रॉफिट होगा तभी डिविडेंड मिलेगा, प्रॉफिट नहीं होगा तो डिविडेंड नहीं मिलेगा। तो ये लिमिटेशन है कि जरूरी नहीं है कि रिटर्न मिले ही मिले। Thus, these share may not be very attractive. The dividend paid is not deductible from profits expense. Thus, there is no tax saving in case of interest on loans. Tax saving है ही नहीं, है ना। सो डिविडेंड जो है वो डिडक्टिबल नहीं है प्रॉफिट से, प्रॉफिट एक्सपेंस से एज एक्सपेंस, तो इसलिए यहाँ पे टैक्स सेविंग वगैरह नहीं होती। जैसे इंटरेस्ट ऑन लोन पे टैक्स सेविंग होती है, ठीक है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम स्टार्ट कर रहे हैं inter corporate deposits. I hope आपको अच्छे से समझ आया अभी तक का पूरा। Now students, inter corporate deposits क्या होता है, ठीक है। Inter corporate deposits are unsecured short term deposits made by company with another company. अगर एक कंपनी दूसरी कंपनी के पास डिपॉजिट्स करती है उसको बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट। इंटर कॉर्पोरेट मतलब कंपनी टू कंपनी के बीच में, ठीक है। Now ICD market is use for short term cash management of the large corporate. Short term जो कैश मैनेजमेंट होती है ना वो आपस में एज कंपनीज मैनेज कर लेते हैं, ठीक है। As per RBI guidelines minimum period of inter corporate deposit is seven days which can be extended to one year. मतलब ये मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, एक साल के अंदर ही आ रहा है। The three types of inter corporate deposits are three months, six months and call deposits, ठीक है। तो ये बैंक कंपनी टू कंपनी होता है। Okay students, interest on ICDs में remain fixed और may be floating, interest fluctuate हो सकता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है इन डिपॉजिट्स पर ये बैंक से ज़्यादा होता है और इन डिपॉजिट्स पर यूजुअली बोरोवर कंपनी जो है सॉल्व करती है इनसफिशिएंसी की प्रॉब्लम, ठीक है। सो ये हो गया आईसीडी। तो हमने पढ़ा इक्विटी शेयर्स, हमने पढ़ा प्रेफरेंस शेयर्स और हमने पढ़ा आईसीडी। आईसीडी इसमें लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट इक्विटी प्रेफरेंस तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। So students all the best. मैं आपके लिए बहुत मेहनत करती हूँ, बहुत केस स्टडीज़ लेके आती हूँ, मेरे कस्टम वीडियोस भी देखा करो आप। आप सबका जो ये प्लेटफॉर्म है Magnet Brains, यहाँ पर अकाउंट्स, इकोनॉमिक्स, बिजनेस तीनों की फैकल्टीज़ हैं। इसके अलावा इंग्लिश के लिए भी हम स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज लाए, वैदिक मैथ्स के कोर्सेज लाए आपके लिए, और हम आपको तैयारी करवाते हैं cbsE बोर्ड की for kindergarten to class twelfth in English medium, और Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन स्टेट बोर्ड्स की हमारे हिंदी मीडियम चैनल पर, जहां हम क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की प्रिपरेशन आपको करवाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट्स, ये हमारा वेबसाइट और एप्लीकेशन है, यहाँ पर हम आपको प्रोवाइड करते हैं fully organised complete courses along with daily practice problem, सारी ncert रिफ्रेशर के concepts, questions, MCQs, MIQs, A to Z पूरी प्रिपरेशन आपकी होती है, वो भी हाई क्वालिटी में, absolutely free of cost. Students हम आपको e books and E notes भी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। और ये है हमारा यूट्यूब चैनल, जहां पर हम आपको जो लाइव सेक्शन है, यहाँ पे मैं business studies की लाइव क्लासेस लेती हूँ Wednesday to Thursday four to five P M के बीच में। और वीडियोज़ में हम आजकल बनाने लगे हैं कस्टम वीडियोज़ जो आपको बहुत बेनिफिट करेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम शॉर्ट्स भी आपको बनाते हैं आपके लिए बहुत अमेजिंग से। और इसके अलावा स्टूडेंट्स ये जो आप ये अदर सोशल मीडिया हैंडल्स देख रहे हैं, आप इनको भी फॉलो कर सकते हैं और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much students, मिलते हैं अगले सेशन में जिसमें मैं आपको next source of fund cover करूँगी।